आज हम बनाएंगे gobhi ki sabzi, वो भी बहुत ही नए तरीके से। इसको बनाने का सबका अपना तरीका होता है, लेकिन आज मैं आपको बिल्कुल नए तरीके से इसकी सब्ज़ी बनाना बताऊंगी। तो यहाँ पर मैंने गोभी ली है और इसको ना हमें इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है और इसको हम मैंने कट करके अच्छे से धो लिया है और इसमें पानी कुछ भी नहीं रखना है हमें। अभी हम इसमें डालेंगे एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, थोड़ा बारीक कटा हुआ प्याज और इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा थोड़ा और थोड़ा Garam masala. इन सबको डालकर हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसमें डालेंगे थोड़ा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, इससे बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा। और इसको डालकर हम इसमें थोड़ा सा एक चम्मच तेल डाल देते हैं और इन सभी को डालकर ना हमें अच्छे से मिक्स करते हुए इसे हम थोड़ा देर रख देंगे साइड में दस से पंद्रह मिनट के लिए गोभी को। और अभी हम आगे की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर मैंने पैन रखा है और इसमें हम डालेंगे एक से डेढ़ टेबलस्पून Oil. Oil को डालकर हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। और यहाँ पर ये देखिए हमारा जो Oil है वो अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें हम डालेंगे दो तेज पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा और डालेंगे दो खड़ी लाल मिर्च। इन सभी को चटकने देंगे अच्छे से और बाद में हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। जीरा भी अच्छे से चटक गया है। अभी हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको डालकर हमें सुनहरा होते तक फ्राई कर लेना है। और यहाँ पर ये देखिए सभी अच्छे से पक चुके हैं। अभी हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज और इनसे भी डालकर ना हमें अच्छा पका लेना है प्याज को। और ये देखिए सभी मसाले जो अच्छे से पक चुके हैं। अभी हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने बारीक किया है, इसको डालकर हम थोड़ा पका लेते हैं। और टमाटर जो है वो जल्दी से गल जाए इसके लिए हम डालेंगे इसमें स्वादानुसार नमक। और नमक को डालकर ना हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और थोड़ा देर पका लेते हैं टमाटर को। और यहाँ पर ये देखिए सभी जो मसाले हैं वो अच्छे से पक चुके हैं। अभी हम इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और इसमें हम डालेंगे अभी दो टेबलस्पून धनिया पाउडर। और इन सभी को डालकर हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और जब तक कि मसाले से Oil सेपरेट ना हो तब तक हमें इसे पकाना है। और यहाँ पर ये देखिए मसाले अच्छे से पक रहे हैं। अभी हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून आमचूर पाउडर, इससे बहुत ही खट्टी मीठी चटपटी सी यह सब्जी बनेगी। और ये जो हमने गोभी रखे थे मैरिनेट करने के लिए, ये भी अच्छे से मैरिनेट हो गई है। देखिए सभी मसाले जो है वो गोभी को अच्छे से लग गए हैं और चिपक भी गए हैं। और इधर ये जो हमारे मसाले हैं वो भी अच्छे से पक चुके हैं। अभी हम इसमें डाल देंगे ये जो हमने गोभी रखे थे उसको डाल देते हैं और इसे डाल करना हमें थोड़ा देर पका लेना है इन सभी मसालों के साथ।
बहुत ही टेस्टी चटपटी से आज यह gobhi ki sabzi बनने वाली है। तो यहाँ पर देखिए गोभी जो है वो पचास परसेंट पक चुकी है और इसे पचास परसेंट पकाने के लिए हम एक कटोरी पानी डाल देंगे और पानी को डालकर हमें इसमें अच्छे से उबाल आने देना है और थोड़ा देर पका भी लेना है। और यहाँ पर ये लीजिए हमारी गर्मा गर्म gobhi ki sabzi बनकर रेडी हो गई है। अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ा Garam masala, इससे बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा यह सब्जी में। और इसको डालकर हमें मिक्स कर लेना है। और ये लीजिए हमारी गर्मा गर्म gobhi ki sabzi बनकर रेडी हो गई है। देखिए अच्छे से पक भी चुकी है, कैसी टूट रही है यह चम्मच से। अभी हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। आप लोग इसे गर्मा गर्म रोटी, पराठे, चावल के साथ एंजॉय कीजिए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। और एंजॉय कीजिए गर्मा गर्म gobhi ki sabzi, है ना, बनाने का बिल्कुल नया तरीका। Bye bye.